वेलकम डियर स्टूडेंट्स। तो आज के इस लेक्चर में exercise 3.5 इसका मैं क्वेश्चन नंबर 1 करवाऊंगी। तो क्वेश्चन नंबर 1 के मैं इस लेक्चर में चारों पार्ट्स करवाऊंगी। Question 1 के टोटल 4 पार्ट्स हैं, तो वन बाय वन इसके चारों पार्ट्स को सोल्व करते हैं। इसमें यह कहा गया है use the theorem of componendo dividendo. Componendo और डिविडेंडो थ्योरम इस्तेमाल करते हुए क्या प्रूव करना है कि A ratio B is equal to C ratio D, ये कंडीशन प्रूव करनी है इसके चारों पार्ट्स के लिए। अब कंपोनेंडो और डिविडेंडो थ्योरम क्या होता है कि अगर हमारे पास ये वैल्यू इस तरह से है A over B is equal to C over D, यानी कि इस पे अगर मैं कंपोनेंडो डिविडेंडो थ्योरम लगाऊं तो ऊपर वाली वैल्यू ए है, इसके अंदर इस नीचे वाली वैल्यू को एक दफ़ा प्लस कर देंगे और ऊपर वाली वैल्यू के अंदर एक दफ़ा इस नीचे वाली वैल्यू को माइनस भी कर देंगे। तो ए जमा बी ए माइनस बी, अगर इस साइड पे कंपोनेंडो डिविडेंडो थ्योरम अप्लाई करें तो ये आ जाएगा सी प्लस डी और यहाँ पे सी माइनस डी। तो इसको कहते हैं कंपोनेंडो डिविडेंडो थ्योरम। तो हमने इस पे इस थ्योरम को अप्लाई करते हुए ये प्रूव करना है कि ए रेशो बी इक्वल है सी रेशो डी के। तो आप पहले इस पे अप्लाई करते हैं, यहाँ पे हम लिख लेंगे by using componendo and dividendo theorem and dividendo theorem. तो मैंने सबसे पहले यहाँ पे लिख लिया है कि हमने कौन सा थ्योरम लगाना है इस पे, जो क्वेश्चन के अंदर कहा गया है कंपोनेंडो और डिविडेंडो थ्योरम। तो पहले इस साइड पे अप्लाई करते हैं, लेफ्ट साइड पे, और फिर राइट साइड पे अप्लाई करेंगे। तो जिस तरह मैंने यहाँ पे बताया है कि थ्योरम क्या होता है कि ए प्लस बी, तो यहाँ पे अब ये वैल्यू ए की जगह और बी की जगह ये है, तो इसको एक दफ़ा ऐड कर देंगे। Three A plus five B plus three A minus five B आ जाएगा, divided by three A plus five B और फिर माइनस और ये वाली वैल्यू, और यहाँ पे अब माइनस है क्योंकि बाहर जब माइनस आएगा तो अंदर साइन चेंज हो जाएंगे, थ्री ए और माइनस माइनस प्लस हो जाएगा और यहाँ पे फाइव बी आ जाएगा। तो मैंने एक ही स्टेप के अंदर माइनस को मल्टीप्लाई कर दिया है, आप लोग एक स्टेप ये लिख के नेक्स्ट स्टेप में भी कर सकते हैं माइनस को मल्टीप्लाई। तो अब यहाँ पे भी इस साइड पे भी कंपोनेंडो डिविडेंडो थ्योरम अप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा three C plus five D plus इसके अंदर ये वाली value three C minus five D. तो अब इसी वैल्यू के अंदर इसको एक दफ़ा माइनस कर देंगे, three C plus five D minus three C minus आएगा तो इस वैल्यू का साइन चेंज हो जाएगा, यहाँ पे प्लस फाइव डी हो जाएगा। अब इसमें जो जो वैल्यू कैंसिल आउट होती है उसको कैंसिल आउट कर देंगे, प्लस माइनस ये प्लस माइनस ज़ीरो, यहाँ पे थ्री ए और थ्री ए जो कि सिक्स ए हो जाएगा डिवाइडेड बाय, यहाँ पे थ्री ए थ्री ए से कैंसिल आउट फाइव और फाइव ऐड करेंगे तो टेन बी हो जाएगा। इसी तरह इसमें फाइव डी प्लस माइनस है ये ज़ीरो हो जाएगा, थ्री और थ्री सिक्स सी हो जाएगा डिवाइडेड बाय थ्री सी, ये प्लस था माइनस कैंसिल आउट फाइव और फाइव यहाँ पे आ जाएगा टेन डी।
तो अब यहाँ पे ये सिक्स इस सिक्स से कैंसिल आउट कर देंगे, ये टेन इस टेन से, बाकी वैल्यू रह जाएगी A over B is equal to C over D. तो अगर ए ओवर बी को रेशो फॉर्म में लिखें तो ये ए रेशो बी बन जाएगा, इक्वल का साइन इसी तरह, और सी ओवर डी की रेशो फॉर्म लिखें तो ये सी रेशो डी, क्योंकि अगर ए रेशो बी है तो इसका यही मतलब है कि ए ओवर बी इस तरीके से लिख सकते हैं। तो सेम इसी तरह यहाँ पे लिख दिया है और यही कंडीशन प्रूव करनी थी जो कि क्वेश्चन में बताई गई थी कि ये प्रूव करें कि ए रेशो बी इक्वल है सी रेशो डी के। क्वेश्चन के अंदर यही कहा गया था कि कंपोनेंडो डिविडेंडो थ्योरम इस्तेमाल करते हुए ये वैल्यू प्रूव करनी है कि ए रेशो बी इक्वल है सी रेशो डी के, तो ये प्रूव हो गया है। इसके बाद नेक्स्ट पार्ट नंबर टू है, तो दोनों साइड्स पे कंपोनेंडो और डिविडेंडो थ्योरम को अप्लाई कर लेंगे। तो पहले सबसे पहले ये लाइन यहाँ पे लिखनी है कि by using componendo and dividendo theorem, by using componendo and dividendo theorem. तो ये लाइन हर इसके चारों पार्ट्स में सबसे पहले लिखनी है क्योंकि हमने इस थ्योरम को अप्लाई करना है। पहले इसकी लेफ्ट साइड पे अप्लाई करते हैं, फिर राइट साइड पे अप्लाई करेंगे। तो A cube plus three A B square, ये वाली वैल्यू एक दफ़ा इसके अंदर ऐड कर देंगे, three A square B plus B cube divided by, अब इस वैल्यू को इसमें से माइनस कर देंगे तो यहाँ पे A cube plus three A B square minus three A square B, क्योंकि माइनस है तो यहाँ पे साइन चेंज हो जाएंगे, माइनस बी क्यूब हो जाएगा। सेम इसी तरह अब इस साइड पे भी इस थ्योरम को अप्लाई कर देंगे तो C cube plus C D square है, तो यहाँ पे आ जाएगा C cube plus three C D square. अब ये वैल्यू इसके अंदर एक दफ़ा ऐड करेंगे, three C square D plus D cube. तो अब ऊपर वाली वैल्यू के अंदर इसको एक दफ़ा माइनस भी करेंगे, पहले ऐड और फिर माइनस, तो C cube plus three C D square minus three C square D minus D cube, ये फॉर्म आ गई। तो अगर हम देखें तो ये एक फार्मूला बन रहा है, ए क्यूब है यहाँ पे बी क्यूब है, three in plus A three plus three A B square. तो ये फार्मूला बल्कि मैं यहाँ पे पहले लिख देती हूँ फिर इस पे अप्लाई करते हैं। तो ये फार्मूला ये है कि अगर A plus B whole cube हो तो ये इक्वल होता है A cube plus B cube plus three A B into A plus B. तो इसको ये भी लिख सकते हैं कि ये A cube plus B cube, three A B को अगर अंदर मल्टीप्लाई कर दें तो three A square B plus three A B और बी बी स्क्वायर। तो यहाँ पे ये लिखा हुआ है, इसको ये इस फॉर्म में या इस फॉर्म में लिख लें तो ये A plus B whole cube का फार्मूला होता है। एक फार्मूला ये है। दूसरा यहाँ पे A minus B whole cube अगर देखें तो ये इक्वल होता है A cube minus B cube minus three A B into A minus B. अगर मैं इसको अंदर मल्टीप्लाई करूँ तो ये इस तरह से बन जाएगा A cube minus B cube minus three A square B आ जाएगा, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा और थ्री ए बी स्क्वायर। तो अगर यहाँ पे देखें तो ये वाला फार्मूला बन रहा है A minus B whole cube. तो अब इस फा-, दोनों फार्मूलाज को इस क्वेश्चन के अंदर अप्लाई करते हैं तो यहाँ पे अब ऊपर ये A plus B whole cube का फार्मूला बन जाएगा, तो इसको लिख सकते हैं A plus B whole cube. इसको देखें तो ये फार्मूला बन रहा है A minus B whole cube.
बिल्कुल सेम इसी तरह अब इस साइड पे ऊपर c plus d whole cube इसका फार्मूला बन रहा है और यहाँ पे बन रहा है c minus d whole cube. तो अब यहाँ पे ये होल क्यूब है, जिस तरह स्क्वायर ख़त्म करने के लिए स्क्वायर रूट लिया जाता है, क्यूब ख़त्म करने के लिए क्यूब रूट यानी कि पावर वन ओवर थ्री से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो यहाँ पे हम लिख लेंगे taking cube root on both sides, taking cube root on both sides, या ये भी लिख सकते हैं कि taking power one over three on both side. Cube root यानी कि वन ओवर थ्री स्क्वायर रूट उसकी पावर वन ओवर टू होती है। तो अब दोनों साइड्स पे पावर वन ओवर थ्री ले लेंगे। तो यहाँ पे one over three cube root लिया है, ए माइनस बी इसकी power three multiply one over three आ जाएगा, सी प्लस डी इसकी power three multiply one over three आ जाएगा, यहाँ पे c minus d power three multiply one over three आ जाएगा। तो ये थ्री इससे कैंसिल आउट, यहाँ पे ये इससे कैंसिल आउट, तो यहाँ पे पावर थ्री अब ख़त्म हो गई है। तो बाकी वैल्यू रह गई है a plus b over a minus b is equal to c plus d over c minus d. तो क्योंकि हमने a ratio b is equal to c ratio d proof करना है, तो इस पे अगेन कंपोनेंडो और डिविडेंडो थ्योरम अप्लाई कर देंगे। तो यहाँ पे लिख देंगे again applying componendo and dividendo theorem. तो इस थ्योरम को अगेन अप्लाई करेंगे। दोबारा अगर इस थ्योरम को अप्लाई करें इस पे, तो अब इस वैल्यू के अंदर नीचे वाली वैल्यू को एक दफ़ा ऐड कर देंगे ए माइनस बी और फिर इसको माइनस बी कर देंगे। ए प्लस बी माइनस ये वैल्यू माइनस ए आ जाएगा, माइनस माइनस प्लस बी हो जाएगा। बिल्कुल सेम इसी तरह ये c plus d plus c minus d हो जाएगा और फिर माइनस बी कर देंगे, c plus d minus c, तो ये माइनस माइनस प्लस डी हो जाएगा। इसको अप्लाई कर दिए। अब यहाँ पे प्लस माइनस ये बी कैंसिल आउट, ए और ए टू ए आ जाएगा, यहाँ पे ए कैंसिल आउट बी और बी ऐड करेंगे तो टू बी आ जाएगा। यहाँ पे डी कैंसिल आउट टू सी और यहाँ पे सी कैंसिल आउट डी और डी टू डी, तो टू टू से कैंसिल आउट, यहाँ पे टू टू से कैंसिल आउट, तो बाकी जो वैल्यू रह गई है इसको लिख लेते हैं। तो टू कैंसिल आउट करने के बाद बाकी वैल्यू ये रह गई, तो ए ओवर बी को लिख सकते हैं ए रेशो बी और सी ओवर डी को लिख सकते हैं सी रेशो डी। तो यही प्रूव करना था इस क्वेश्चन के अंदर। इसके बाद नेक्स्ट पार्ट नंबर थ्री है, तो यहाँ से इसका सोल्यूशन स्टार्ट हो रहा है। सबसे पहले इसमें लिखेंगे कि applying componendo and dividendo theorem, तो इस थ्योरम को अप्लाई कर देंगे। Five a plus seven b और इसके नीचे यहाँ पे डिवाइड में जो वैल्यू है इसको इसमें ऐड कर देंगे। फिर यही वैल्यू ऊपर वाली लिखेंगे five a plus seven b और नीचे वाली वैल्यू को इसमें से माइनस कर देंगे। तो जब माइनस करेंगे तो साइन चेंज होगा, यहाँ पे प्लस सेवन बी आ जाएगा। अब राइट साइड पे भी इस थ्योरम को अप्लाई करेंगे तो यहाँ पे five c plus seven d नीचे वाली वैल्यू को इसमें ऐड कर देंगे five c minus seven d, five c plus seven d नीचे वाली वैल्यू को माइनस करेंगे, अब minus five c minus minus plus हो जाएगा, प्लस सेवन डी आ जाएगा। तो अब यहाँ पे सेवन कैंसिल आउट हो जाएगा क्योंकि प्लस माइनस के साथ है, फाइव और फाइव टेन हो जाएगा, यहाँ पे five a plus minus cancel out fourteen b आ जाएगा। यहाँ पे सेवन डी प्लस माइनस में कैंसिल आउट टेन सी आ जाएगा और यहाँ पे फाइव सी प्लस माइनस में कैंसिल आउट सेवन और सेवन फोर्टीन डी आ जाएगा।
अब दोनों साइड्स पे ये टेन टेन से कैंसिल आउट, फोर्टीन फोर्टीन से कैंसिल आउट, यहाँ पे टेन ए था, ये फाइव ए और फाइव ए टेन ए, तो यहाँ पे वैल्यू रह गई A over B is equal to C over D. तो A over B ratio form में लिखें तो A ratio B C over D को लिखें तो ये सी रेशो डी है। तो यही कंडीशन प्रूव करनी थी, तो ये इसका आंसर होगा। इसके बाद लास्ट पार्ट है पार्ट नंबर 4। अब इसमें मल्टीप्लाई में गिवन है, तो सबसे पहले जिस तरह बाकी क्वेश्चंस में बाकी पार्ट्स में वैल्यू इस फॉर्म में थी, ये फॉर्म बनानी है ताकि इस पे कंपोनेंडो और डिविडेंडो थ्योरम अप्लाई कर सकें। तो ए बी वाली वैल्यू एक साइड पे और सी डी वाली वैल्यू एक साइड पे, तो nine A plus ten B इधर ही रहेगा। अब ये वैल्यू इधर मल्टीप्लाई है, इधर आके डिवाइड हो जाएगी, nine A minus ten B हो जाएगा। अब यहाँ पे इस साइड पे ये nine C plus ten D वाली वैल्यू को इधर ही रखेंगे और इस साइड पे ये वैल्यू इधर मल्टीप्लाई है, nine C minus ten D इधर ले आएंगे तो ये डिवाइड हो जाएगा। अब इस पे अप्लाई कर देंगे कंपोनेंडो और डिविडेंडो थ्योरम। तो पहले इसकी मैं लेफ्ट साइड पे अप्लाई कर रही हूँ, nine A plus ten B plus nine A minus ten B हो जाएगा, नाइन ए एक दफ़ा ऐड किया है। अब nine A plus ten B में एक दफ़ा नीचे वाली वैल्यू को माइनस कर देंगे तो minus nine A minus minus plus हो जाएगा, टेन बी आ जाएगा। इसी तरह आप राइट साइड पे भी अप्लाई करेंगे कंपोनेंडो डिविडेंडो थ्योरम को, तो यहाँ पे आ जाएगा nine C plus ten D plus ये वाली value nine C minus ten D, फिर nine C plus ten D minus करेंगे तो माइनस नाइन सी और माइनस माइनस प्लस हो जाएगा और टेन डी आ जाएगा। सिंप्लीफाई कर लेंगे, टेन बी टेन बी से कैंसिल आउट, नाइन और नाइन एटीन ए, यहाँ पे minus nine A plus nine A cancel out, twenty B इस साइड पे। अब यहाँ पे plus minus ten D cancel out, nine C और नाइन सी तो एटीन सी हो जाएगा, यहाँ पे nine C cancel out, twenty D हो जाएगा। अब इन दोनों साइड्स पे एटीन एटीन है, कैंसिल आउट हो जाएंगे, ट्वेंटी ट्वेंटी से कैंसिल आउट, तो बाकी रह जाएगा A over B is equal to C over D. तो इसकी रेशो फॉर्म अगर लिखें तो ये A ratio B is equal to C ratio D. तो यही क्वेश्चन के अंदर कहा गया था कि कंपोनेंडो और डिविडेंडो थ्योरम को यूज़ करते हुए ये कंडीशन प्रूव करें।